हेलो गाइज मैं रभी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का एजुकेशन और यूट्यूब चैनल पर दोस्ता आज किस वीडियो में हम सिंप्लिफिकेशन और एलजेब्रिक सिंप्लिफिकेशन आज हम इन दोनों के कुश्चन करने वाले हैं जैसे कि मैंने आपसे लास्ट वीडियो में कहा था कि हम अगली वीडियो में सिंप्लिफिकेशन और एलजेब्रिक सिंप्लिफिकेशन के कुश्चन करेंगे तो आज किस वीडियो में हम कुश्चन करने वाले हैं तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों, जो सबसे पहला question है, वो है, एक मिन्ट चरह मैं इसको लिख लेता हूँ, 0.0324-0.0121 by 0.07 तो ये है आपका पहला question तो देखे, इसको किस परकार से करेंगे हम, देखते हैं देखे, जैसे कि आपका ये question हो गया है यहाँ पर देखे, जो ये 0.0324 है, इसमें से केवल आप 324 अगर आप देखे, तो आपको पता चलेगा कि 324 जो है, 18 का whole square होता है तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, कि 18 का whole square, या फिर square आप बोल सकते हो minus 0.0121 किसका होता है, 11 का होता है, तो इसको हम 11 का लिख लेंगे और by 0.07, तो अगर मैं इसको ऐसे लिख लूँ, तो कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए अब आपको पता है, कि ये a square minus b square, a square minus b square, ये यहाँ पर बन गया है हमारा, ठीक है a square minus b square बन गया है, a square minus b square का formula आपका क्या होता है, a plus b और a minus b, ठीक है तो इसको अब हम point की form में कुछ इस परकार से लिख लेंगे, देखिए 18 का, ये मैंने exact यहाँ पर नहीं लिखा है तो देखो इसको मैं 0.18, ठीक है उसको भूल जवाब जो भी मैंने वो लिखा, तो मैं यहाँ पर इसको सीधा-सीधा formula में लिख लेता हूँ, चलिए 0.18 plus 0.11, bracket close and इधर एक बार minus में लिख लेते है, 0.18 minus 0.11 ठीक है, ये लिख लिख लिए हमने, और upon में इसको कर लेते है, 0.07, तो देखें, जब हम 0.18 में से 0.11 को घटाएंगे, तो क्या बचेगा आपका, ये बचेगा, same to same, 0.07, तो इससे हम इसको cut कर लेते हैं, और आपका answer कितना आ जाएगा, तो आपका answer आ जाएगा, 0.18 plus 0.11 equals to कितना हो जाएगा आपका, 0.29, ठीक है, ये आपका answer आ जाएगा, hope कि आपका question समझ में आया होगा, देखें, क्या किया है, मैं एक बार और फिर से revise कर देता हूँ, यहाँ पे, देखें, क्या क्या है मैं इसमें, देखें, 0.324 जो है आपका, अगर 324 को देखूं मैं यहा 0.18 का square लिख सकते हैं, हमें इसको, ठीक है, तो अगर मैं इसको इस परकार से लिख सकता हूँ, 0.18 का square, तो यहनि कि यह अब आपका a square minus b square का formula होगा, a square minus b square का formula क्या होता है, a plus b into a minus b, ठीक है, अब उन में जो था आपका, वो एजिट इस लिख लिया, बाद में काट लिया, और मनलब calculation complete कर ली, और आपका question जो है, soul हो गया, तो आपको उमीद है कि समझ में आया होगा, तो चलिए आप बढ़ते हैं next question की तरफ, तो देखिए next question हमारा यह रहा, next question क्या है, 3 by 2, आपको screen पर अराम से दिख रहा हो गई, 3 by 2 plus 1 by 2 का 15 बटे 6, minus 1, ठीक है, तो यह आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है, तो यह question देखिए आप और इसको एक बार soul करके देखिए, अगर नहीं होता है, तो उसके बार मैं खराता हूँ, तो देख लीजे एक बार आप इसको soul करके, उसके बार हम आगे बढ़ते हैं, तो देखिए, यहाँ पर क्या है आपको, तो क्या दिया है आपको, 3 by 2 plus 1 by 2 का, 1 by 2 का, 15 बटे, 16 minus 1, ठीक है, यह question दिया गया है आपको, इसका हमको मान बताना है, ठीक है, तो यह आपको question दिया गया है, देखिए, इसमें सबसे पहले हम, बोडो मास के rule के हिसाब से, अगर आपने पहली वीडियो देखी होगी, तो मैंने उसमें बताया था, कि सबसे पहले हम, या तो bracket को, वैन कुलम बार को soul करेंगी, ठीक है, फिर bracket को, और फिर का को, ठीक है, त तो चलिए इनकी multiply कर लेते हैं, अब का का मतला multiply हो जाता है, तो 3 by 2 पलस 15 एकम 15 बटे 16 दूनी 32 माइनस 1 हो गया जी आपका, अब इसको soul कर लेंगे, soul करना आसान है, 32 एलसियम ले लेंगे यहां से, यह क्या हो जाएगा, 48, ठीक है, 48 पलस, यह 15 ही रहेगा, और माइनस 1, स्वरी, माइनस 32, 32, 32 हो जाएगे ना, एलसियम लिया है, ठीक है, तो इसको soul कर लेंगे, कितना आ जाएगा, total soul करके, total soul करके आजाएगा, आपका, 30 बटे, 32, ठीक है, 30 बटे, 32 आपका, आंस्वर आजाएगा, यानिकि, B option is right, ठीक है, B option आपका एकदम सही है, ठीक है, तो आपको question समझवें आया होगा, जरूर से, चलिए एक बार और repeat कर देता हूँ, तो सबसे पहले हैं, हमने का को soul किया, यानिकि, एक की 15 में, और दो की soul हमें multiply करी, ठीक है, multiply करने के बाद हमारी कुछ इस परकारी calculation बनी, calculation बनने के बाद हमने LCM लिया, और इनको soul कर दिया, calculation आप करके देख सकते हैं, और उसके बाद आप soul करके, आपका यही HGT सांस पर आ जाएगा, ठीक है, तो अब बढ़ते हैं अपने next question की तरफ, देखे जी, next question क्या है आपका, next question है आपका 4.8 divided by 0.6, 0.6 का 5 पलस 0.8 गुना 0.3 माइनस 0.2, तो देखे, यहाँ पर सबसे पहले, यहाँ पर भी हम का को soul करेंगे, तो देखे, 0.6 का 5, तो 0.6 का 5 लिखा हुआ है, यानि की 0.6 गुना 5, ठीक है, तो 6 पंजे 30, तो 4.8 को एजेटिस लिख लेंगे, चार पॉइंट आठ, चार पॉइंट आठ, डिवाइड बाई, पांच अंग 30, तो एक पॉइंट के पाद, 0, पलस, इनकी 8 की और 3 के मल्टिकल, अपलाई कर लेंगे, 0.8 गुना 0.3, तो आट गुनी 24, तो 0.24 हो जाएगा, यहाँ पर यह, माइनस 0.2, ठीक है जी, तो अब हमारी यह equation बन गई है, अब क्या करने वाले हैं, अब हम डिवाइड करने वाले हैं, ठीक है, तो देखें, मैंने पहले multiply यहाँ पर कर ली, क्योंकि इस multiply का, जो यहाँ पर यह multiply थी, इस multiply का, इस divide के साथ कोई भी संबन नहीं था, ठीक है, त अब डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड करने के बाद कितना आ जाएगा आपका, तीन इकम तीन और तीन अच्छंग 18, यानि कि 1.6 आ जाएगा आपका, पलस 0.24 माइनस 0.2, ठीक है, तो यानि कि इनको जोड लेंगे, तो क्या जाएगा, 1.84 माइनस 0.2, बराबर कितना जाएगा, 1.64, यानि कि जो आपका, जो आपका ए आंसवर है, ए आंसवर आपका राइट है, ठीक है, तो ए आंसवर आपका राइट है, तो आपको क्वेशन समझ में आ रहे होंगे, अगर आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक ठोक दो यार, एक नेक्स्ट कोश्चन की तरफ, तो नेक्स्ट कोश्चन क्या है, हमारा देख लीचे, एक बार आप इसको सोल करके देखे, बड़ा ही सिंपल सा, आसान सा कोश्चन है, एक बार आप इसको सोल करके देखे, देखे, इसी की तरीके से मैंने पीछे कितने सारे कोश्चन करा दिय एक टो उसी के वेस्वार आप इसको तो करें देखिए उसके बाद हम कॉशनbahn में आगे बढ़ते देखिए यहां पर क्या डिया गया है कि यहां पर में का दिया गया है तो पहले डो गुना साथ कर लेते हैं इसके फिर फिर 7 प्लस 5 ठीक है 14 डिवाइड वाइड 14 प्लस 5 ठीक है तो 14 से 14 जब डिवाइड करेंगे तो 1 प्लस 5 इक्वाइड टू 6 आमस्वरा आपका यहाँ पर यहाँ पर question लेने का मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ यह था इतना असान question था कोई भी इसको आसानी से कर सकता है बट इस question को अपनी इस question की list में रखने का जो मेरा main purpose था वो यह था कि कई बार लोग क्या करते कि 14 को 14 से cut कर देते हैं और direct यहाँ पर 5 आंसवर लिग देते हैं हाला कि 5 आपका option में भी नहीं है 6 है आपका बट एक्जाम में कई दफ़ा आपको 5 भी option में मिल जाएगा तो आप वहाँ पर 5 टिक करके आ जाओगे तो इस गलती को सुधारने के लिए अगर आपने नहीं किये है तो बड़ी अच्छी बात है ठीक है बट अगर यह गलती हुई है तो इसको सुधारने की आपको जरूत है ठीक है तो इस गलती को सुधारी अगर आपने गलती की है अगर नहीं किये है तो very good तो question बड़ी आसान से लिए मैंने ज़्यादा hard type के नहीं लिए है और mostly आगे आपके question जो है वो hard होते चले जाएंगे और आपका level थोड़ा increase होते चले जाएगा और इसी type के question आपके error के exam में जो है पूछे जाते हैं ठीक है तो यहाँ पे आपका जो question है वो है 5 right 2 by 5 यह नहीं 5 सही 2 बटे 5 का 40 plus x बराबर 800 में x का मान क्या है हमसे x की value पूछी है ठीक है तो सबसे पहले तो हम 5 सही 2 बटे 5 को खोलेंगे तो 5 सही तो देखे जब हम इसकी right खोलेंगे नहीं कि सही खोलेंगे यह तो क्या हो जाएगा यह 5 बटे 25 27 बटे 5 27 बटे 5 गुणा 1 बटे 40 plus x बराबर कितना हो जाएगा 800 ठीक है तो यह question हमारा कुछ इस परकार से है ठीक है जी तो अब हम इसको solve करना है तो देखे अब हम इसको solve करते हैं तो अब मैंने 5 640 को काट लिया कितनी बार पांदूनी 10 और पांच चुक 20 और पांटा 40 ठीक है 28 बार कट गए यहाँ पर तो 27 गुणा 28 करेंगे तो 27 की जब हम 28 गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा तो यह हो जाएगा 756 ठीक है 756 हो गए आपका पलस क्या बस्ता है इदर x बराबर 800 ठीक है जी यह लिखे हमने यहाँ पर तो 756 पलस x अब 756 उदर लेकर जाएंगे तो x बराबर 800 माइनस 756 तो x बराबर 44 ठीक है 44 आपका जिसका आंस्वर आ जाएगा यहनिकि b option is right 44 आपका इसका आंस्वर आ जाएगा तो simple था question easy था x वगरा x का माण इसमें पूचा था तो x की value 44 आ गई हमारी तो ऐसा कुछ भी इस question में मतलब hard type की चीज नहीं थी बस थोड़ा right थी इसमें यहनिकि सही वाला question था यह और x की value पूची थी और बाग इसमें जाज़ा करने को कुछ भी नहीं था ठीक है जी तो आगे का यह question देखिए आप एक बार 2.4 into 10 to the power 3 divided by 8 into 10 to the power minus 2 बराबर है तो इस सभी आपके book के question है तो इनको एक बार आप देखिए जरा तो इक question किस परकार से होगा आपका ठीक है तो इस question को एक बार देखिए आप से बनता है या नहीं बनता है अगर नहीं बनता है तो फिर मैं कराओंगा इसको ठीक है तो देखिए जरा एक बार कैसे बने गई है तो देखिए अगर आपसे नहीं हो रहा है तो देखे चला तो 2.4 इंटू 10 to the power minus के 3 तो 2.4 इंटू 10 to the power 3 तो देखिए और divide by divide यहां पे है 8 इंटू 10 to the power minus के 2 चलिए एक वार मैंने आपके question लिख लिख लिए और अब हम देखते हैं इसको ठीक है तो यह कुछ आपका question है तो देखें यहां पे तो इस question को हम किस परकार से solve करेंगे देखिए 2.4 है तो 2.4 में से में में इसको यहां से point अटाना है तो यह point अटा के मैं हाँ पे 10 लिख सकता हूँ यानि की एक 0 यहां पे लगा सकता हूँ तो अब मैं इसको कुछ इस परकार से लिख लेता हूँ देखें अब मैं इसको simple यहां पे divide का sign है और तो अब मैं हाँ पे कुछ इसको इस परकार से लिख लेता हूँ जैसे की 2.4 into 10 to the power 3 divide by 10 into यह divide में है तो यह नीचा जाएगा इसके तो 8 into 10 to the power minus के 2 ठीक है जी? तो कुछ इस परकार से हमने इसको लिख लिया है ठीक है? और यहाँ से यहाँ से point यहाँ पे point नहीं है तो यह point जड़ा इसको अटाओ ठीक है? तो 24 हो गया तो यहाँ पे हम तो यहाँ पे calculation करते हैं तो 8 या 24 तीन बार कट जाएगा यह और यहाँ पे यह power वगएरा कुछ कट जाएगी ठीक है? तो इनको काट लेंगे तो इसको काटने के बाद क्या हाथा है आपका? इसको काटने के बाद क्या आता है आपका? तो 3 इंटू 10 to the power 10 to the power एक विन्टू को जड़ा है यहाँ पर थोड़े space बना लेता हूँ तो पूरा ही लिख देता हूँ चलिए यहाँ पे भी यह power वगएरा कट करके 3 into 10 to the power 3 minus 2 और minus 1 यहाँ पे minus 2 हो जाएगा और minus 1 तो यह निकी minus है तो यह minus का उपर जाके plus को जाएगा तो यह plus हो गई और यह एक power इसके हाँ से minus हो गई ठीक है तो यह 10 की power एक minus हो गई ओके जी तो 3 into 10 to the power यह हो गए यहाँ पे 3 plus 2 minus 1 यह जो 10 है इसकी 1 power minus यहाँ पे हमने करती है ओके तो 3 और 2 5 minus 1 4 तो 3 गुणा 10 की power 10 की power 4 ठीक है बी ओपसन आपका इसका right है कौन सा बी ओपसन आपका इसमें right है जी ठीक है तो बी ओपसन आपका right है तीन गुणा 10 की power 4 आपका इसका answer है ठीक है तो अमीद करता होंगी समझ में जरूर आ गया होगा आपकी तो अगर समझ में आया है तो प्लीज लाइक करतो और अगर नहीं आए तो आप कमेंट करके बता सकते हो दोबारा से आपको समझाने की पूरी कोसिस की जाएगी तो basic level से हम बिलकुल आगे वच रहे हैं तो इसमें आपको कुछ भी दिक्कत जो है नहीं होनी चाहिए ठीक है तो next question मैंने आप लगा दिया है next question आप देख सकते हैं आप कि क्स क्रीन पर आ रहा है तो next question एक बार आप try करेंगे दैन उसके बाद हम इसको solve करेंगे तो एक बार देखे आप इसको कि आप इसको किस परकार से solve कर सकते हैं देखे, question में वैसे तो कुछ भी नहीं है question में आप एक कुछ भी नहीं है 3 into 0.3 into 0.03 into 0.003 into 30 ठीक है, यह आपका question है तो वैसे तो question में करने कुछ भी नहीं है बट एक simple सी trick है और दिल्ली पुलिस 2006 में यह पूछा भी गया है तो question थोड़ा सा important था और बड़ी ही हलकी सी trick लगनी है इसमें अगर आप solve कर पाऊ तो और अगर आप solve नहीं कर पा रहे हो then उसके बाद मैं start कर ही देता हूँ यहापे तो हम यहापे लिख सकते हैं इसको 3 गुणा 0.3 को मैं आपे लिख सकता हूँ 3 बटे 10 3 बटे 10 गुणा 0.03 को मैं लिख सकता हूँ यहापे 3 बटे 100 गुणा 0.003 को मैं आपे लिख सकता हूँ 3 बटे 1000 गुणा 30 ठीक है जी यह हो गया हमारा ओके तो अब आगे बढ़ते हैं तो अब आपस में इनकी गुना कर लेते हैं तो तीन त्या नोन ठार नोतीस सताइस तुन चमाश तैस्तिक यासी तो क्यासी गुना 30 तो पहले उपर उपर की मैं कर लेता हूं तो क्यासी गुना 30 तो सायद चोबिस सो कितना बैठेगा 2430 साइद यह बैठेगा नहीं नहीं हाँ 2430 यह बैठेगा ठीक है तो 2430 एक मेंट चरह गुना करें लेता है वाइस की तो यहां पर हम लेते हैं एक यासी को ना कर दिस पच्चिस सो ग्यारा बैठते हैं ठीक है यह फिर उपर हमने गलती कि है तीन तीन नो नो तीसता थाइस दूने जमास थाइस एक यासी एक यासी गुना थीस ठीक है क्वेस्ट यो सोरी-सोरी-सोरी-सोरी-सोरी दिमाग में चल रहा है भाई सही चीज तो 2430 बैठ रहा है यहां पे मैंने 1300 लिख दिया है सोरी-सोरी-सोरी-सोरी ब्रदर तो 2130 ठीक है एक 저 Nejत्jo節目 इसके गुणा मेरे याद थी मैंने क्ोश्चन यह पहले किया हुआ तो तो यह इसकी की बुक का question है और यह मैंने पहले किया हुआ है तो मेरे को इसकी गुणा जो है exactly याद थी ठीक है तो अब इनकी गुणा कर लेंगे अपस में तो तो यह यह 3 ओर 2 5 और 1 6 ठीक है तो 1 0 से 0 कर जाएगए तो इस स्रीज को आफ देख रहे न आ डंन जो भी आप sounds for आई तो आपकांजोंफर कितना जाएगा तो आपकंश्वर आजाएगा जीरो पॉइंट 1 तो तीन चार पांच ठीक हैं तो तीन और दो पांच तो पांच अगे बाद तो जिरो पुइंट यह जाएगा थी ठीके यह आप कांशर आजाएगा ओके तो किसी-किसी कुश्चन मेरे मिस्टेक हो जाते है क्योंकि यह यात था वरना फिर इस इसी परकार की मिस्टेक्स है कहीं बार जल्दी जल्दी में एक्जाम में भी हो जाती है तो इस चीज को आपको भी ध्यान रखना है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब कोशन में देखे जी नेक्स्ट कोशन है हमारा इसको आप एक बार करके देख सकते हैं आप से बन रहा है या नहीं आप एक बार इसको देख सकते हैं उसके बाद हम question में आगे बढ़ेंगा अगर आपसे नहीं होता है तो देखिए देखिए चलिए एक बार हम देख लेते हैं यह कैसा चले कैसा भई तो देखिए एक बार आपसे हो रहा है यह नहीं हो रहा है उसके बाद हम question में आगे पढ़ते हैं देखी जी तो सबसे पहले हम bracket solve करेंगे ठीक है तो 5 और 3 8 8 बटे 2 गुणा 25 में से 15 कए 10 बटे 4 10 बटे 4 पलस 9 बटे 4 यनि कि ये हो जाएगा आपका 8 बटे 2 गुणा 19 बटे 4 ठीक है 19 बटे 4 हो गया 19 अठे कितना होता है आपका 19 अठे बताएए फटा फट से कॉमेंट कीजिए 19 अठे आपका कितना होता है 19 दुनी 38 19 37 19 चंतर 19 पंजब पिचान अठे कुछ क्वेश्चन में गलती है क्या यार कुश्चन में कुछ मेरे को गलती लग रही है भाई देखे हो जरा देखो जरा चेक करो एक बार तो चो काट यहां पे काट लेंगे अरे लो 19 का आपको पाड़ा पढ़ने की जरूत ही नहीं है सीधा सीधा कोश्चन सो लो रहा था ठीक है तो केल्गुलेशन का सब खेल है आप पे और तोड़ा मेरा ध्यान इधर था तो इस साइड तो एक कोश्चन देखो बड़े आराम से हो जाएगा ठीक है तो 19 का पाड़े की भी आपको जरूत नहीं है आप तो आट बटे दो गुना 19 बटे चार तो दो चोक आट और चार से चार कट गए आपका तो 19 बटे चार आप 500 आगा ठीक है तो सिंपल कोश्चन था आपका बड़ा ही आगे चलते हैं तो मेरा ध्यान थोड़ा एक मिन्ट दूसरे फोन पर फोन आ गया था तो इसलिए मेरा ध्यान थोड़ा इधर चले गया था ठीक है तो आगे बढ़ते आप ओके तो नेक्स्ट कोश्चन देखे भाई बड़ा ही ब्रेकट एक बड़े 5 पलस मजला ब्रेकट बड़े एक बड़े 4 पलस स्मॉल ब्रेकट पांच बड़े 6 माइनस एक बड़े 3 पलस एक बड़े 2 यह बार में है तो देखिए मैंने आपको बताया था कि जो भी संख्या बार में होती है सबसे पहले हम उसी को ही सौल करते हैं और 6 आपका ऐल से में आज़ेगा तो हम यहाँ पे कर लेते हैं 2 पलस 3 बराबर कितना आज़ेगा 3 और 2 5 बटे 6 ठीक है 5 बटे 6 आपका इस कांसवर आ गया ओके तो एक बार मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कि 9 बटे 20 माइनस 1 बटे 5 पलस मंजला ब्रैकिट 1 बटे 4 पलस देखीजी और यहाँ पे एक चीज़ आप और देखे कि 5 बटे 6 ही यहाँ पे है तो 5 बटे 6 में से 5 बटे 6 जाएगा तो कितना बचेगा आपका? 0 बचेगा? ठीक है? तो 0 बचेगा आपका तो यहाँ पे 0 ही हो गया आपका तो इसकी कहानी तो हम यहीं पे समाप्त कर देते हैं तो बागे बढ़ते हैं कुश्चन में तो 9 बटे 20 माइनस एक बटे 5 पलस एक बटे 4 ठीक है जी? तो यहाँ पे आपका कुश्चन ठीक है? तो यहाँ पे हमने ले लिया इनका LCM अब हम इसको सोल करेंगे ठीक है? तो अब इसको सोल करेंगे तो एक बार्मा कुश्चन पे यहाँ पे जंगा बना लेता हूँ तो चलिए एक और पूरा ही कुश्चन आ जाए तो बेटर है, ओके तो देखें यहाँ पे देखें यहाँ पे हम LCM ले लेंगे 20 आ जाएगा ठीक है? 20 आ गाया LCM और अब कर लेते है 4 4 पलस 5 हो जाएगा यहाँ पे ओके तो यह हो जाएगा 9 बटे 20 पांच चार 9 बटे 20 तो देखें आगे अब इसको सोल कर लेते हैं तो अब यहाँ पे एक इंट्रेस्टिंग फेक्ट ही यहाँ पे बन जाता है आपका कि अब अगर आप आगे ब्रेकेट सोल करोगे तो 9 बटे 20 और इस ब्रेकेट के अंदर ही भी आपके 9 बटे 20 आ गया माइनस 9 बटे 20 ठीक है? यह आपका अंसवर आगा यह नहीं कि 0 ठीक है? 0 आपका अंसवर आगा अब देखते है कि 0 उपसन में है भी यह नहीं तो उपसन तो भाइस में दे यह ही नहीं है बट इसका अंसवर जो है 0 ही आएगा एक बार बागी हम क्रोस चेक कर लेते है कर इंक सवाल हमने दिक्कत तो नहीं की है ओके तो कोशन है मेरे को कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं है कोई भी दिक्कत मेरे को नहीं लग लिए तो पूरा कोशन जो है एकदम परफेक्ट है ठीक है ओके तो आज के कोशन जो है वो यहीं पर ही समापत होते हैं अगर आपको और कोशन करने हैं तो आप नीचे कोमेंट करके बता सकते हैं कि आपको और कोशन करने हैं मैं आगे की वीडियो में और कोशन्स लेकर आ जाओंगा बाकी इतनी कोशन्स आगे काफी है इस चैप्टर के लिए क्योंगी जितनी ही आप ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उसमें उतनी ही ज्या अलग से doubt session रख लेंगे अगर ऐसा आपके बहुत सारे questions आते हैं बहुत सारे आपके doubts आते हैं ठीक है तो अलग से doubt session रख लेंगे एक बाकी आप comment करके नीचे बता सकते हैं कि आपका question कौन सा बना है और कौन सा रहा है और अगर वीडियो में कहीं थोड़ी मतलब कोई calculation mistake हुई हो तो उसके लिए माफी चाहूंगा अगर मेरा ध्यान ना गया हो ठीक है तो उस चीज को ignore करना कई बार क्या होता है कि चीजे हम बोल सही देते हैं और लिख गलत देते हैं तो उस चीज को आप ignore करना थोड़ा ठीक है तो आज किस वीडियो में बस इतना ही उमीद करता वीडियो अची जरूर लगी होगी अगर वीडियो अची लगी है तो वीडियो को क्या करना है लाइक करना है शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ठीक है चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ओके तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत तो भूलना मिलता आप से सी किसी नेक्स्ट वीडियो में जैं हिंद वंदे मात्रम